हेलो बच्चो गुड मॉनिंग आज का टॉपिक है हमारी राउंडिंग नंबर राउंडिंग नंबर मीन्स क्या होते हैं किसी भी संख्या का बढ़ना या घटना क्या कहलाएगी राउंडिंग नंबर कहलाती है तो rounding numbers पढ़ने से पहले-पहले मुसके कुछ basic rule देखेंगे basic rule ये है कि 1 से ले करके 9 तक digit पहले हम लिख लेंगे वो भी 2 part में 1 first part में रहेगा 1, 2, 3, 4 and second part में 5, 6, 7, 8, 9 अगर digit first part में है तो वो value same वैसे की वैसे बनी रहेगी अगर digit second part में है तो हम उसमे 1 plus कर देंगे इसको पहले आप ध्यान से देखिए उसके बाद जो question आपको मिलेगा उसे solve करना जब हमको number name लिखना होता है कभी भी number name लिखना होता है तो आप कहते हो मैं में hundred में है कि once में है कि thousand में है तो पहले हम इस तरीके से पढ़ते हैं once, tens, hundred, thousand, ten thousand, locks, ten locks ऐसे पढ़ लेते हैं तो अब यहाँ पे हमको पढ़ना है आज nearest, nearest, ten तो nearest ten पढ़ना है जैसे फस्त एक जामपल है हमारा 73 तो 73 once, tens हमें पढ़ना क्या है nearest ten rounding number में जब 73 आपको मिल गया तो once, tens, tens पे क्या है seven तो इसके हमें right place को पढ़ना होता है right place पे क्या लिखा है three अब three first part में है या second आप three यहाँ से उठाईए यहाँ पे सर्ज करिए देखिए first part में है या second देखिए three first part में है तो आपसे बता है अगर कोई भी digit first part में है तो same के same हो वैसे के वैसे बनी रहेगी उसमें कोई changing नहीं होगा तो three हमें पढ़ना क्या है tens तो once हमारा zero हो जाएगा और tens seven वैसे के वैसे बनी रहेगी देखिए 73 यहाँ पे 73 यहाँ पे 70 value कम हो रही है न तो अगर value कम हो जाए तो round down होता है अगर value ज्यादा हो जाए तो वो round up होता है अब second example ninety six change किसमें करना है nearest ten में once tens तो इसके right place को हमें पढ़ना होता है तो nine के right place पे क्या लिखा है six six को उठाएंगे यहाँ पे सर्च करेंगे देखें फ़र्ष्ट पार्ट में है या second पार्ट में है फ़र्ष्ट पार्ट में नहीं है न second पार्ट में है अगर आपसे बताए digit second पार्ट में है तो हम उसमें one plus कर देंगे तो यहाँ once zero और nine में हम one plus करेंगे तो क्या हो जाएगा ten 96 का nearest 10 क्या हो गया 100 अब देखिए यहां पे दिजिट संख्या बढ़ रही है यहां पे क्या गया 100 देखो value जादा हो रही है न तो यहां पे round up हो रहा है जब value जादा हो जाए तो round up होता है और value कम रहे तो round down होता है अब जैसे हमको मिल गया 127 127 127 हमको nearest 10 में change करना है तो once tense ये value ऐसे की वैसे रहेगे 10 पे क्या है 2 once पे क्या है 7 तो इसके right place पे क्या लिखा है 7 7 को उठाएंगे और यहां पे search करेंगे देखें फर्स्ट पार्ट में है या second पार्ट में है second पार्ट में है तो हम क्या कर देंगे 1 प्लस कर देंगे उसके 10 में 1 प्लस करेंगे जो हमको पढ़ना है 10 तो once 0 और 10 में हम 1 प्लस कर देंगे 10 पे क्या लिखा 2 तो 2 में हम 1 प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा 3 और यह वैसे की वैसे बना रहेगा तो 127 का nearest 10 क्या हो गया 130 value ज़ादा हो रही है न तो round अब हो रहा है fourth example लेंगे 132 अब 132 change किस में करना है nearest 10 में 10 के right place पे क्या लिखा है 2 2 को उठाएंगे यहाँ पे search करेंगे देखे किस पार्ट में है first part में तो no changing and second part में है तो 10s place पे हमें one add कर देना होता है तो देखिए first part में है तो कोई changing नहीं होगी same वैसे कि वैसे हम लिख देंगे तो once हमारा zero हो जाएगा और 10s वैसे कि वैसे बनी रहेगी और once भी अब आज का topic जो हम आपको question देने वाले है round of each of the following to the nearest 10 ये जो आपको संख्याई मिली हुई है digit मिला इसको किसमे change करना है आपको nearest 10 में change करना है तो यहाँ पे 73, 45 अब हम देखेंगे nearest 10 में once, 10s तो 10s के right place पे क्या लिखा? 3, 3 उठा के हम search करेंगे अगर first part में है तो इसमें कोई changing नहीं हो जी once हमारा 0 हो जाएगा 7 वैसे के वैसे बना रहेगा अब 45 change किसमें करना है? nearest 10 में तो 45 ऐसे हम 45 लिखेंगे और nearest 10 बनाना हमें तो इसके right place पे क्या लिखा है? 5, 5 को उठाएंगे यहाँ पे search करेंगे first part में है? नहीं, second part में है तो 10 में 1 प्लस हो जाएगा तो once, 0 और 10 में हम 1 प्लस कर देंगे तो 4 में हम 1 प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? 5 ऐसे ही अब आपको question दिया जाएगा उसे आप solve करना अगर कहीं भी कोई भी समस्य आपके पास है तो आप हमसे phone करके जरूर पूछें कि मैम ये मुझे समझ में नहीं आया है हमको दुबारा बता दीजिए Thank you